Hello students, welcome to our channel Padho India. इस वीडियो में स्टार्ट करेंगे हम क्लास फोर्थ की इंग्लिश की वीक थर्टीन की वर्कशीट, जिसका टॉपिक है A Watering Rhyme. चलिए शुरू करते हैं इस वर्कशीट को सॉल्व करना। क्वेश्चन नंबर वन में कुछ लाइंस लिखी हैं, इनको पढ़ते हैं। अर्ली इन द मॉर्निंग और द इवनिंग आवर, सुबह के समय जल्दी में या फिर शाम के समय, are the times to water every kind of flower. यही वो सही समय होता है जब हमें फूलों को पानी देना चाहिए। Watering at noon day when the sun is high, जब दोपहर के समय सूरज तेज चमक रहा हो, doesn't help the flowers only makes them die. ऐसे समय जब हम फ्लावर्स को पानी देते हैं तो इससे उनको कोई फ़ायदा नहीं होता है, बल्कि वे मुरझा जाते हैं। अब क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट देखिए, what is the best time to water the plants. पौधों को समय देने का सही समय क्या होता है? पौधों को सही देने का सही समय होता है अर्ली इन द मॉर्निंग और इवनिंग, सुबह जल्दी या फिर शाम के समय। When should we not water the plants, हमें पौधों को कब पानी नहीं देना चाहिए? We should not water the plants at noon day, हमें दोपहर में पौधों को पानी नहीं देना चाहिए। बच्चों अब यहाँ पर आपको इनके अपोजिट वर्ड्स लिखने हैं। मॉर्निंग सुबह, इसका होगा नाइट रात। हाई का अपोजिट होगा लो, हाई का मतलब होता है ऊंचा, लो का मतलब होता है नीचा। अर्ली जल्दी, लेट देर। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर टू में देखिए, यहाँ पर कुछ फ्लावर्स के नेम दिए गए हैं और इनके अक्षरों को उलट पुलट दिया गया है, आपको सही लिखना है। ये बनेगा मैरीगोल्ड, ये वर्ड बनेगा जैस्मीन फ्लावर का, इससे बनेगा लोटस, इस वाले वर्ड से बनेगा सनफ्लावर, इस वाले वर्ड से बनेगा रोज़, इस वाले वर्ड से बनेगा ट्यूलिप। ये देखिए हमने सभी को सही सही लिख लिया है। अब क्वेश्चन नंबर थ्री में देखिए, यहाँ पर आपसे कहा गया है कि इन चीज़ों में उन चीज़ों पर गोला लगाना है जिनकी आवश्यकता किसी भी पौधे को बढ़ने के लिए होती है। वो है सन यानी सूरज, वाटर यानी पानी, एयर यानी हवा और सॉइल विद न्यूट्रिएंट्स यानी एक अच्छी उपजाऊ सॉइल। सॉइल कहते हैं मिट्टी को। अब क्वेश्चन पूछा गया है why are these things necessary for the plants, किसी प्लांट को इनकी आवश्यकता क्यों होती है? These things are necessary for the growth of the plants, पौधों को इन चीज़ों की आवश्यकता बढ़ने के लिए होती है। क्वेश्चन नंबर फोर में देखिए साइलेंट लेटर के बारे में बताया गया है। बच्चों कुछ वर्ड्स ऐसे होते हैं जिनमें सारे के सारे ही लेटर्स या अक्षरों को नहीं बोला जाता, उसमें से कुछ वर्ड्स की कुछ अक्षरों की साउंड नहीं आती है, उनको हम साइलेंट वर्ड्स बोलते हैं। जैसे देखिए आर, इसमें एच की साउंड नहीं आती तो एच साइलेंट है, निट में के साइलेंट है, रॉन्ग में डब्लू साइलेंट है, ऑफन में टी साइलेंट है, नो में के साइलेंट है, नाइट में जी साइलेंट है, राइट में डब्ल्यू साइलेंट है नाइफ में के साइलेंट है, हाई में जी साइलेंट है, वॉक में एल साइलेंट है, डेट में बी साइलेंट है, चौक में एल साइलेंट है। हमने इनके नीचे लाइन लगा दी है। अब क्या करना है बच्चों, क्वेश्चन नंबर फाइव में आपको एक पिक्चर दी गई है, आपको उसमें रंग करना है और नीचे तो वर्ड्स दिए गए हैं इनको मिला करके आपको उसके बारे में कुछ लिखना है। चलिए लिखते हैं। ये तो है बच्चों पिक्चर, इसमें आप रंगीन रंग भरेंगे। अब मैं इसके बारे में लिखता हूँ। This is a beautiful garden, यह एक सुंदर बगीचा है। There are green trees and grass, यहाँ पर हरे पेड़ और घास हैं। फ्लावर्स आर ब्लूमिंग, फूल खिल रहे हैं। A butterfly is flying near a beautiful flower, एक तितली जो ये दिख रही है, एक तितली एक खूबसूरत फ्लावर फूल के पास उड़ रही है। Children are watering the plants, बच्चे पौधों को पानी दे रहे हैं। Clouds are seen in the sky, आसमान में बादल भी दिख रहे हैं। बच्चों यहाँ पर हमारी ये वर्कशीट खत्म होती है। बाकी सब्जेक्ट की वर्कशीट्स के लिए देखते रहें हमारा चैनल Padho India.